गार्गी संहिता में यूनानियों के आक्रमण का उल्लेख है। इसकी रचना संभवतः प्रथम सदी ईस्वी के लगभग हुई। संस्कृत साहित्य के कुछ ग्रंथों जैसे विशाखदत्त कृत मुद्रा राक्षस नाटक, हर्षवर्धन रचित प्रियदर्शिका, रत्नावली और नागानंद नामक नाटकों में से भी कुछ ऐतिहासिक घटनाओं का पता चलता है। कालिदास कृत मालविकाग्निमित्र से कुछ ऐतिहासिक घटनाओं पर प्रकाश पड़ता है। इस नाटक में पुष्यमित्र और यूनानियों के युद्ध का वर्णन मिलता है। संस्कृत साहित्य के ऐतिहासिक ग्रंथों में सबसे प्रसिद्ध बाणभट्ट कृत हर्षचरित है, जिससे हर्षवर्धन का वर्णन है। वाक्पति ने अपनी पुस्तक गौड़बाहु में कन्नौज के राजा यशोवर्मन का वर्णन किया है। विक्रमादेव चरित में वेल्हड़ के कल, ने कल्याणी के चालुक्य राजा विक्रमादित्य षष्ठ के समय की प्रमुख घटनाओं का वर्णन मिलता है। इसी प्रकार के अन्य जीवन चरित पदम गुप्त कृत नवसंहिता चरित, साधिक संध्याकर नदी कृत रामचरित, बल्लाल रचित भोज प्रबंध, जय सिंह और हम हेमचंद्र रचित कुमारपाल चरित, नयचंद्र रचित हम्मीर काव्य, जयान का पृथ्वीराज विजय और सोमेश्वर की कीर्ति कौमुदी है। प्राचीन भारतीय साहित्य में शुद्ध इतिहास की केवल एक पुस्तक है राजतरंगिणी। यह पुस्तक कल्हण ने ईसा की बारहवीं शताब्दी के उत्तरार्ध में लिखी थी। उसने कश्मीर के इतिहास के संबंध में उपलब्ध सामग्री का उचित उपयोग किया, परंतु कल्हण के समय से पहले का इतिहास राजतरंगिणी में पूर्णतः विश्वसनीय नहीं है। गुजरात, सिंध और नेपाल के इतिहास का परिचय हमें वहाँ के कुछ इतिवृत्तों से मिलता है। तमिल भाषा में लिखे ग्रंथ हमें दक्षिण भारत के इतिहास की बहुत सी घटनाओं का परिचय देते हैं। संगम काल का साहित्य ईसा की पहली सदियों के राज्यों और समाज पर पर्याप्त प्रकाश डालता है। एक राजकवि ने अपनी पुस्तक नंदी नंदिकलम्बकम नंदिकलम्बकम में पल्लव राजा नंदीवर्मन तृतीय का वर्णन किया है। कलिंगतुप्परणी में राजा कुलोत्तुंग द्वारा कलिंग देश पर किए गए आक्रमण का वर्णन है। ओट्टकूतन नामक लेखक ने तीन चोल राजाओं विक्रम चोल, कुलोत्तुंग द्वितीय और राजराज द्वितीय पर तीन ग्रंथ लिखे। और प्रयोग साहित्यिक ग्रंथों में से भारत के प्राचीन इतिहास तथा विशेष रूप से प्राचीन भारतीय संस्कृति पर पर्याप्त प्रकाश पड़ता है, परंतु वे राजनीति और सामाजिक इतिहास पर बहुत कम प्रकाश डालते हैं। ऐतिहासिक साधन के रूप में भारतीय साहित्यिक ग्रंथों की सबसे बड़ी त्रुटि यह है कि उनकी रचना की निश्चित तिथि ज्ञात नहीं है और उनमें समय समय पर अनेक परिवर्तन किए गए हैं। इसलिए भारतीय इतिहासकार के लिए साहित्यिक ग्रंथों की अपेक्षा अभिलेखों स्मारकों का अधिक महत्व है। राजनीतिक घटनाओं और सामाजिक इतिहास के लिए हम विदेशी इतिहासकारों, यात्रियों के बहुत ऋणी हैं। विदेशियों के वृत्तांत अब देखते हैं। विदेशी लेखकों की धर्मेतर घटनाओं में विशेष रुचि थी, अतः उनके वर्णनों में तत्कालीन राजनीतिक और सामाजिक दशा पर अधिक प्रकाश पड़ता है। इन लेखकों का समय भी प्राय निश्चित है, इसलिए उनके वर्णन भारतीय लेखकों की अपेक्षा अधिक उपयोगी हैं। परंतु ये विदेशी लेखक भारतीय परिस्थितियों तथा भाषा से अनभिज्ञ थे, अतः उनके सभी वर्णन इतिहास नहीं हैं। मेगस्थनीज के ने सात जातियों का चित्रण किया है। उसने लिखा है, भारतीय लिखना नहीं जानते, भारत में दास प्रथा नहीं है आदि। ऐसा बातें, ऐसी बातें लिखने का मुख्य कारण यही है कि बिहार भारतीय सामाजिक संस्थाओं के से सर्वथा अपरिचित था। हमें यह नहीं समझना चाहिए कि यूनानी लेखकों के वर्णन पूर्णतः ठीक हैं, अनुसाधनों से मिलान करके ही उनकी सत्यता का विश्वास करना चाहिए, किया जाना चाहिए। यूनानी लेखक ईरान के राजाओं को जब भारत की समृद्धि का पता लगा तो उन्होंने चार पाँच सौ पाँच सौ एक ईस्वी पूर्व के स्काईलैक्स नामक विद्वान को भारत की भौगोलिक स्थिति का अध्ययन करने के लिए यहाँ भेजा। एक यूनानी इतिहासकार हेरोडोटस ने पाँचवीं शताब्दी पूर्व के अंत में एक इतिहास लिखा। उसमें इससे भारत के उत्तर पश्चिमी सीमा प्रांत की राजनीति, राजनीतिक स्थिति का पता चलता है। ईरान के एक राजवैद्य क्टेसियस ने भी भारत का हाल लिखा है, परंतु उसमें बहुत सी कल्पित कथाएँ गाथाएँ हैं, अतः वह ऐतिहासिक दृष्टि से विशेष उपयोगी नहीं है। जो विद्वान सिकंदर महान के साथ भारत आए थे उनके वर्णन अधिक विश्वसनीय हैं। इनमें निर्याकस नामक जल सेनापति ने अपनी जल यात्रा का विस्तृत वर्णन लिखा है। उसमें एक अन्य सहनाविक एरिस्टोबुलस ने वृद्धावस्था में अपनी यात्रा का वर्णन लिखा है। इनकी लिखी पुस्तकें अब उपलब्ध नहीं हैं। इनके आधार पर यूनान और रेम और रोम के अनेक लेखकों को ने सिकंदर के भारतीय आक्रमण का वृत्तांत लिखा। इनमें एक प्रमुख Curtius, Diodorus, Strabo, Arrian, Plutarch, Sikandar के भारतीय आक्रमण का हाल हमें किसी एक भारतीय लेखक ने से नहीं मिलता। प्टोलेमी नामक विद्वान भी सिकंदर के साथ आया था। उसने अपनी पुस्तक में पूर्वी देशों का भूगोल लिखा। सिकंदर की मृत्यु के बाद सेल्यूकस सिकंदर के पूर्वी साम्राज्य का शासक बना। चंद्रगुप्त मौर्य के पराजित हो जाने पर चंद्रगुप्त मौर्य चंद्रगुप्त से संधि कर ली और मेगस्थनीज नामक राजदूत उनके यहाँ भेजा गया। मेगस्थनीज काफ़ी समय तक भारत में रहा और उसने इंडिका नामक अपनी पुस्तक में यहाँ के रीति रिवाज, शासन प्रबंध आदि का वर्णन लिखा। यह पुस्तक अब उपलब्ध नहीं है, किंतु एरियन, अप्पियन, स्ट्रैबो, जस्टिन आदि की पुस्तकों में से बहुत से उद्धरण मेगस्थनीज की पुस्तक से लिए गए हैं। इन लेखकों ने चंद्रगुप्त की को सेंड्रोकोटस कहा। लेखकों ने चंद्रगुप्त को सेंड्रोकोटस कहा है। इस बात का पता विलियम जोन्स नामक अंग्रेजी विद्वान ने लगाया। चंद्रगुप्त को सेंड्रोकोटस।
अस्सी ईस्वी के लगभग किसी यूनानी विद्वान ने Periplus of the Eri Periplus of the Erythraean Sea नामक पुस्तक में भारतीय समुद्रों का हाल लिखा। इस पुस्तक से हमें ईसा की पहली शताब्दी में भारत के व्यापार का पता लगता है। चीनी यात्री। अशोक ने बौद्ध धर्म का प्रचार करने के लिए बहुत से प्रचारक मध्य एशिया भेजे थे। वहाँ से भारतीय संस्कृति चीन पहुँची। इसके पश्चात चौथी शताब्दी ईस्वी पूर्व से बहुत से चीनी यात्री बौद्ध धर्म की पुस्तकें लेने और बौद्ध स्थानों की यात्रा करके करने भारत आए। ऐतिहासिक दृष्टि से सबसे पहला महत्वपूर्ण चीनी यात्री फाह्यान था। यह वह पाँचवीं शताब्दी के प्रारंभ में भारत में आया और चौदह वर्ष यहाँ रहा। परंतु उसने विशेष रूप से भारत के में बौद्ध धर्म की स्थिति के बारे में लिखा है। उसने उसे भारत की राजनीतिक स्थिति में कोई सरोकार न था। युवान च्वांग हर्ष के समय भारत में आया। युवान च्वांग उसने सोलह वर्ष भारत में बिताए। युवान च्वांग के भारतीय विवरण धार्मिक अवस्था के साथ साथ तत्कालिक तत्कालीन राजनीतिक घटना पर भी कुछ प्रकाश डालते हैं। सातवीं शताब्दी के अंत में इत्सिंग नामक चीनी यात्री भारत आया। वह बहुत समय तक विक्रमशील और नालंदा के विश्वविद्यालय में रहा। उसने भारत की सामाजिक स्थिति के विषय में भी लिखा है। यह हमारा दुर्भाग्य है कि सभी चीनी यात्री बौद्ध भिक्षु थे, इसलिए उनका दृष्टिकोण पूर्ण पूर्णतः तथा पूर्णतः धार्मिक था। फाह्यान और Singh ने धर्मेतर दशा का बहुत कम वर्णन किया है। उन्होंने उन राजाओं के नाम भी नहीं लिखे जो उस समय राज भारत में राज कर रहे थे, किंतु युआन हुआन युआन च्वांग ने हर्ष तथा तत्कालीन राजाओं के विषय में पर्याप्त वर्णन किया है। बौद्ध धर्म में अटूट श्रद्धा होने के कारण ये चीनी यात्री निष्पक्ष रूप से भारत की दशा का वर्णन करने में असमर्थ रहे। युवान च्वांग ने कहा है कि हर्ष महायान बौद्ध धर्म का अनुयायी था और अन्य धर्मों का आदर नहीं करता था, परंतु अन्य साधनों से ज्ञात होता है कि हर्ष हिंदू देवी देवताओं का भी सम्मान करता था। इस प्रकार की मूल भूल का मुख्य कारण यही था कि चीनी यात्री प्रत्येक बात को बौद्ध दृष्टिकोण से देखते थे। मुसलमान यात्री। सुलेमान नाम का अरब यात्री नवीं सदी ईस्वी के मध्य में भारत आया। उसने पाल और प्रतिहार राज्य के विषय में लिखा है। मसूदी एक सौ इकतालीस, एक सौ तैंतालीस ईस्वी तक भारत में रहा तथा उसने राष्ट्रकूट राजाओं की महत्वता के विषय में लिखा। अब अबजईद ने भारत और पूर्वी देशों के व्यापार के विषय में लिखा है, किंतु मुसलमान यात्रियों में सबसे प्रसिद्ध अलबरूनी है। यह महमूद गजनवी के समय भारत आया था। वह अरबी और संस्कृत का अच्छा विद्वान था। उसका वर्णन निष्पक्ष है, किंतु उसमें दो कमियाँ हैं। प्रथम, उसने अनुभव के आधार पर बहुत कम तथा संस्कृत साहित्य के आधार पर अधिक लिखा है। और द्वितीय, तत्कालीन राजनीतिक इतिहास का उसके वर्णनों में प्राय अभाव है। उसने अपनी प्रसिद्ध पुस्तक तहकीक हिंद एक हज़ार तीस में लिखा लिखी। यह हिंदू धार्मिक विश्वासों, साहित्य और ज्ञान का भंडार है। वेनिस का यात्री मार्को पोलो मार्को पोलो तेरहवीं सदी शताब्दी के अंत में चीन से भारत होकर ईरान गया था। उसने दक्षिण भारत के समाज व रीति रिवाजों का बड़ा सुंदर वर्णन लिखा है।
अब देखते हैं पुरातत्व संबंधी सामग्री। अभिलेख, पहले आते हैं अभिलेख। पुरातत्व संबंधी सामग्री में प्राचीन अभिलेख, सिक्के, इमारतें सबसे अधिक महत्वपूर्ण हैं। ऐतिहासिक दृष्टिकोण से अभिलेखों का विशेष महत्व है क्योंकि ये साहित्य की अपेक्षा अधिक विश्वसनीय हैं। वे पत्थर या धातु की चादरों पर खुदे हुए हैं, इसलिए साहित्य के विपरीत उनमें मनमाने परिवर्तन करना संभव न था। उनमें हम, इनमें हमें बहुत से राजाओं के नाम तथा उनके समय की कुछ प्रमुख घटना को पता चलता है। सबसे प्राचीन अभिलेख राजा अशोक के समय के हैं। ये अभिलेख चट्टानों के, अशोक की चट्टानों और खंभों पर खुदवाए थे। इनकी भाषा एक पाली पाली विशेष है और ये ब्राह्मी लिपि में है, जिस जिस लिपि में उत्तर भारत में भाषाई गुजराती, मराठी, पंजाबी, हिंदी, बांग्ला आदि की लिपियाँ निकली हैं। उत्तर पश्चिम उत्तर पश्चिम प्रदेश में अशोक ने एक दूसरी लिपि का प्रयोग किया जिसे खरोष्ठी कहते हैं। फारसी लिपि की भांति दाहिनी अशोक ने एक दूसरी लिपि का प्रयोग किया जिसमें खरोष्ठी कहते हैं। फारसी लिपि की भांति दाहिनी ओर से प्रारंभ करके बाईं ओर लिखी जाती है। इसमें अशोक की आज्ञाएँ खुदी हैं। इन अभिलेखों को सबसे पहले प्रिंसेप नाम के विद्वान ने पढ़ा था। स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद अशोक के चार अभिलेख गुजरात, मध्य प्रदेश, राजुल रा, राजुल लमंडगिरी आंध्र प्रदेश, सुपारा महाराष्ट्र, अहरौरा उत्तर प्रदेश तथा पांचवा अफगानिस्तान के कंधार से मिले हैं। गुजरात के अभिलेख में अशोक के नाम का उल्लेख है। पहले केवल रायचूर जिले के मास्को के अभिलेख में ही अशोक के नाम का उल्लेख मिलता था। कंधार का अभिलेख जो उन्नीस सौ उन्नीस सौ सत्तावन में मिला था मिला था यूनानी तथा आर्थिक भाषा में है, आरभिक भाषा में है। गंधार क्षेत्र में से एक ऐसा कटोरा भी मिला है जिस पर अशोक का अभिलेख उत्कीर्ण है। यह कटोरा अब बम्बई की प्रिंस ऑफ वेल्स संग्रहालय में रखा में है। इसका लेख खरोष्ठी लिपि में है और शाहबाज गढ़ी से प्राप्त सातवें शिलालेख की नकल है। कौशाम्बी में एक छोटा अभिलेख मिला है जिसमें एक भवन का नाम घोषिताराम बताया गया है। यह वही स्थान है जहाँ राजा उदयन के निमंत्रण पर जब गौतम बुद्ध कौशाम्बी गए थे, ठहरे थे। संभवतः भारत में यह सबसे प्राचीन भवन है जिसकी तिथि हमें ज्ञात है। यहाँ एक महल भी मिला है जो संभवतः राजा उदयन का निवास स्थान है। इस महल के चारों ओर नगर का एक परकोटा है जिसकी तेरह मीटर ऊँची पक्की ईंटों की दीवारें अभी तक विद्यमान हैं। वहाँ कुछ पक्की ईंटों से ढकी नालियाँ भी मिली हैं जो हमें मोहनजोदड़ो के बड़े स्नानागार की याद दिलाती हैं। राजघाट, श्रीवस्ती, राजगिरी, वैशाली की खुदाइयों से भी ऐतिहासिक काल में नगरों की समृद्धि का कुछ आभास मिलता है। वैशाली के कुछ स्तूप भी मिले हैं जिन्हें संभवतः लिच्छवियों ने बुद्ध के अवशेषों के ऊपर बनवाया हो। राजाओं के अभिलेखों में प्रशस्तियाँ और राजाज्ञाएँ मुख्य हैं। प्रशस्तियों में सबसे प्रसिद्ध निम्नलिखित हैं।
कलिंग राज खारवेल का हाथी गुम्फा अभिलेख, गौतमी बलश्री का नासिक अभिलेख जिसमें गौतमी पुत्र शातकर्णी का वर्णन है, रुद्रदामा का गिरनार शिलालेख, समुद्रगुप्त का प्रयाग स्तंभ लेख जिसमें राजकवि हर्षसेन ने अपनी विजयों का वर्णन किया है, स्कंदगुप्त का भितरी स्तंभ लेख और जूनागढ़ अभिलेख, भोज की ग्वालियर प्रशस्ति, बंगाल के राजा विजयसेन का देवपाड़ा प्रशस्ति लेख, राजाज्ञाओं में भूमि की बिक्री का दान का वर्णन मिलता है। ये राजाज्ञाएँ अधिकतर ताम्रपत्रों पर खुदी हैं। महाराष्ट्र में भाजा में दूसरी सदी ईस्वी पूर्व का एक अभिलेख छत के एक लकड़ी के तख्ते पर उत्कीर्ण मिला है। इलाहाबाद के संग्रहालय में जो भी अभिलेख सुरक्षित हैं उसमें कौशाम्बी के मित्रवश मित वंश के दो अन्य राजाओं वरुणमित्र और राजमित्र के नाम मिले हैं। वरुणमित्र का राज्य राज्यकाल पहली सदी ईस्वी पूर्व और राजमित्र का पहली सदी ईस्वी है। राजस्थान के से उपलब्ध अभिलेख और देहरादून यूप अभिलेख और देहरादून ज़िले में जगत ग्राम से राजा सील वर्मा के अभिलेख से स्पष्ट हो गया कि तीसरी चौथी सदी तक भारतीय राजा अश्वमेध यज्ञ कराते थे। यूप अभिलेखों का जो तिथियाँ हैं विक्रम संवत में है। चौथी सदी में इसी संवत का नाम मालव संवत, ग्यारहवीं सदी में विक्रम संवत हो गया। मालव संवत और ग्यारहवीं सदी में विक्रम संवत हो गया। गुजरात में खबदा शिलालेख से रुद्रदामा प्रथम को वंशावली का पर्याप्त प्रकाश पड़ा है। नागार्जुन कोंड आंध्र प्रदेश में गौतमीपुत्र भी श्री विजय शातकर्णी का एक अभिलेख मिला है। इस राजा का नाम पहले ज्ञात नहीं था, न ही नागार्जुन कोंड में से किसी अन्य सातवाहन राजा का अभिलेख मिला था। मद्रास राज्य के अरचल्लूर नामक स्थान में एक गुफा में तीसरी सदी ईस्वी का एक अभिलेख तमिल भाषा ब्राह्मी लिपि में है। पुरालिपि शास्त्र की दृष्टि से यह इस अभिलेख का विशेष महत्व है, क्योंकि इस क्षेत्र में प्राचीन गुफा लेखों और परवर्ती अभिलेखों के बीच में यह एक कड़ी के समान है। गुजरात में मोरसा में से जो ताम्रलेख मिला है उसमें परमार नरेश भोज की एक निश्चित तिथि एक हज़ार ग्यारह ईस्वी ज्ञात हुई है। कुछ ताम्रलेख मिले हैं जिससे यह पता लगता है कि गोवा और उत्तरी कनाडा कनारा क्षेत्र में छठी व सातवीं ईस्वी में भोज वंश के राजा राज्य करते थे। पल्लव राजकुमार सिंह विष्णु ने अपने पिता के राज्य के छठे वर्ष में पल्लन कोविल नामक स्थान पर एक ताम्रलेख द्वारा अधिकार दिया था। यह तमिल अक्षरों में सबसे प्राचीन अधिकार पत्र है। सिंहवर्मन का कांचीपुर का जलालपुरम अधिकार पत्र इस राजा का एकमात्र अधिकार पत्र है। मद्रास राज्य के करंडई में चोल नरेश राज प्रथम राजराज प्रथम का ताम्रलेख अधिकार पत्र इतना बड़ा है कि उसमें सत्तावन पन्ने हैं और उसका भार लगभग सौ किलोग्राम से अधिक है।
सांड पांड्य वंश के राजाओं का सबसे प्राचीन अभिलेख एक गुफा मंदिर में मलयदिक्कुरिच्चि से प्राप्त में प्राप्त हुआ है। यह राजा देश मरनवेंदम के राज्यकाल के सत्रहवें वर्ष का है। दक्षिण भारत के इतिहास को जानने के लिए पल्लव, चालुक्य, राष्ट्रकूट, पांड्य और चोल राजाओं के अभिलेखों का बहुत उपयोगी सिद्ध हुए हैं। कुछ विदेशी अभिलेखों में से भारत के इतिहास का पर्याप्त प्रकाश पड़ा है। बोगस कोई अभिलेख से भारत और ईरान के आर्यों के संबंध और ईरान के सम्राटों के अभिलेख से उस उनके उत्तर पश्चिमी भारत पर शासन करने का पता चलता है। अभिलेखों की सामग्री का उपयोग इतिहासकार दो रूप में करते हैं, नए तथ्य का प्रतिपादन करने और पहले से ज्ञात तथ्यों को समर्थन करने के लिए। उदाहरणतः प्रयाग स्तंभ लेख से समुद्रगुप्त और हाथी गुम्फा अभिलेख से खारवेल की सफलता का पता चलता है। ये दोनों अभिलेख ना होते तो हमें इन दो नरेशों का कुछ भी पता नहीं चलता। समर्थन के रूप में हम अयोध्या अभिलेख का प्रयोग करते हैं। पतंजलि के महाभाष्य में हमें ज्ञात होता है कि पुष्यमित्र ने अश्वमेध यज्ञ किया और अयोध्या अभिलेख में उसकी पुष्टि होती है। सिक्के सिक्के प्राचीन भारत का इतिहास लिखने में बहुत उपयोगी सिद्ध हुए हैं। यह बात इस तथ्य से स्पष्ट होती है कि दो सौ छः ईस्वी पूर्व से तीन सौ ईस्वी तक का इतिहास अधिकतर सिक्कों के आधार पर ही लिखा गया है। इस संबंध में इस समय के सिक्के के बिना यह काल पूर्णतया अंधकार युग बना रहता। भारतीय सिक्कों पर पहले केवल देवी देवताओं केवल देवताओं के चित्र ही अंकित रहते थे। उनके नाम या तिथि उत्कीर्ण ही उत्कीर्ण नहीं की जाती थी। जब से उत्तर पश्चिम भारत पर बैक्ट्रिया के यूनानी राजाओं का शासन प्रारंभ हुआ, सिक्कों पर राजाओं के नाम और तिथियाँ उत्कीर्ण की जाने लगीं। सब पल्लव और कुषाण राजाओं ने भी यूनानी राजाओं के अनुरूप ही अपने सिक्के चलाए। भारतीय राजाओं और मालव, यौधेय आदि गणराज्यों के इतिहास पर अनेक सिक्के पर्याप्त प्रकाश डालते हैं। सिक्कों में पाए जाने के स्थानों से राजाओं के राज्य विस्तार का भी अनुमान होता है। कभी कभी इन पर अंकित चित्र विशेष घटनाओं पर प्रकाश डालते हैं, जैसे कि चंद्रगुप्त के कुछ सिक्कों पर यू बने हुए हैं। अश्वमेध पराक्रम शब्द उत्कीर्ण है, जिससे स्पष्ट होता है कि उसने अश्वमेध यज्ञ किया था। सिक्कों पर उत्कीर्ण देवताओं की आकृतियों से तत्कालीन राजाओं के धार्मिक विश्वासों की जानकारी होती है। गुप्तकालीन सिक्कों से गुप्त राजाओं के बारे में बहुत सी बातें मालूम होती हैं। सिक्के प्राय सोने, चांदी, तांबे के होते हैं। सिक्कों के सोने के सिक्का में तांबे आदि की मिलावट।
की मात्रा से तत्कालीन अर्थव्यवस्था आर्थिक व्यवस्था का भी बहुत कुछ अनुमान लगाया जाता है। समृद्धि के समय में सोने का भाव अधिक होता है और आर्थिक संकट के समय में मिलावट की मात्रा अधिक होती है। पिछले बीस वर्षों में इसमें आहत सिक्के में दो प्रकार संचय निकले हैं। मध्य प्रदेश के सागर ज़िले में एरर से प्राप्त एक संचय में बत्तीस सौ सड़सठ सिक्के और आंध्र प्रदेश के गुंटूर ज़िले में बमरा, अमरावती से प्राप्त दूसरे संचय से लगभग आठ हज़ार सिक्के मिले हैं। ईसा से पूर्व के तीन पंजाब राजाओं रुद्र घोष, अश्वमित्र और योगसेन के समय के तांबे के सिक्के मिले हैं। उत्तर प्रदेश के आजमगढ़ ज़िले में विंध्यवाल में कुषाणों के 110 तांबे के सिक्के मिले हैं। आंध्र प्रदेश के गुंटूर ज़िले में अंगोल तालुके में नागार्जुन कुंड के इवाक्षु, इक्वाशु, इच्छा, इक्ष्वाकु राजाओं के दो सौ सतहत्तर सिक्के मिले हैं। इनमें वशिष्ठ पुत्र चातमूल के एक सिक्के में एक घोड़े को यूप के सामने एक बड़ा खड़ा दिखाया गया है। इस प्रकार नागार्जुन कुंड के उस अभिलेख की पुष्टि होती है जिसमें लिखा है कि इस राज्य ने अश्वमेध यज्ञ किया था। उन्नीस सौ छियालीस में बयाना में गुप्त गुप्त राजाओं ने अठारह सौ इक्कीस सोने के सिक्कों का संचय मिला था। इसमें चंद्रगुप्त द्वितीय का एक सिक्का मिला जिस पर चक्र विक्रम शब्द उत्कीर्ण है। कला भवन के अधिकारियों ने बुधगुप्त के दो सोने के सिक्के प्राप्त किए हैं। गुजरात के अहमदाबाद के ज़िले में कुमारखा नामक स्थान पर समुद्रगुप्त और कुछ अन्य गुप्त राजाओं के सिक्के मिले हैं। मध्य प्रदेश के जगदेव नाम के एक परमार राजा के कुछ सिक्के प्राप्त हुए हैं। दिल्ली में कुतुब के निकट कन्नौज के गोविंद चंद के कुछ सिक्के मिले हैं। स्मारक और भग्नावशेष। प्रारंभिक पुरातत्वविदों का उद्देश्य ऐसी प्राचीन वस्तुओं का संग्रह करना था जिससे किसी भी कला में रुचि रखने वाले व्यक्ति को वास्तविक आनंद की प्राप्ति हो सके। किंतु इतिहासवेत्ताओं वेत्ता तो किसी भी वस्तु के विकास का अध्ययन करना चाहते चाहें वह कोई भी व्यक्ति अथवा फूल, पौधे या कलाकृति। इसलिए व्हीलर ने इस बात पर बल दिया कि खनन करते समय कालक्रम का ध्यान रखना परम आवश्यक है। इस कालक्रम को किसी ज्ञान वस्तु के आधार पर निश्चित किया जा सकता है। उदाहरण के रूप में रोम के विशेष प्रकार के मृदभांडों जिनका काल ज्ञात होता है के आधार पर पांडिचेरी के निकट एरिकामेड से प्राप्त उसी प्रकार के मृदभांडों का समय निश्चित किया गया है। विश्व के सभी प्राचीन सभ्यताओं में यह तथ्य मिलता है कि सभ्यता के लोग बहुत काल तक के एक ही प्रकार के मृदभांड प्रयोग में लाते थे। भारत में मृदभांडों के अध्ययन से अनेक सभ्यताओं के विस्तार और उनकी काल श्रम को निर्धारित करने में बहुत सहायता मिली है। भारत से प्राप्त अनेक प्रकार के मृदभांडों का विवरण हम आगे करेंगे। कार्बन फोर्टीन के आधार पर वैज्ञानिक परीक्षण किए गए हैं, जिसमें उनसे भी प्राचीन सभ्यताओं के काल निर्धारण में बहुत सहायता मिलती है। इस परीक्षण का अभाव वह महत्वपूर्ण खोज है जिससे यह बात यह ज्ञात हुआ कि जीवित अवस्था में प्रत्येक प्राणी पौधा अपने शरीर से एक निश्चित गति से कुछ रेडियो एक्टिव कार्बन को, जिसमें कार्बन फोर्टीन कहते हैं, निकालता रहता है। इस तत्व के परमाणुओं की गति को गीगर काउंटर नाम के यंत्र से, गीगर काउंटर नाम के यंत्र से मापा जाता है। जब प्राणी या पौधे जीवित होते हैं तो वे वातावरण से उतनी ही मात्रा में या उसी गति से इस तत्व को लेते रहते हैं जिस मात्रा में से और जिस गति से वे अपने शरीर से बाहर निकलते हैं। किंतु जब प्राणी या पौधा मर जाता है उसमें वातावरण में कार्बन चौदह को लेने की शक्ति नहीं रहती, उसमें कार्बन निकलने की गति भी कम होती चली जाती है। वैज्ञानिकों ने पता लगाया है कि पचपन सौ सड़सठ वर्ष बीतने पर यह गति जीवित अवस्था से आधी रह जाती है। इस आधार पर भारत में अनेक स्थानों में जो हड्डियाँ या लकड़ियों के टुकड़े मिले हैं उनका समय निश्चित किया गया है। इस आधार पर अनेक प्राग ऐतिहासिक सभ्यताओं का काल निर्धारित किया जा चुका है। बलूचिस्तान, कोलीगुल मोहम्मद छत्तीस सौ नब्बे प्लस माइनस पिचासी। सिंध, राजस्थान, गुजरात, सिंध सभ्यता, इसमें सबसे प्रारंभिक रूप कोट दीजी से था, छब्बीस सौ पाँच से लेकर एक सौ पैंतालीस तक। दक्षिण राजस्थान, आहड़ और बनास सत्रह सौ पच्चीस से लेकर एक सौ चालीस ईस्वी पूर्व। मध्य भारत, एरड़ नव नवदा टोली दो हज़ार चौंतीस से लेकर तक। ऐसे महाराष्ट्र, आंध्र प्रदेश, आंध्र मैसूर, छोटा नागपुर का पठार, पश्चिम बंगाल, गंगा यमुना की घाटी, चित्रित भूरे मृदभांड, हस्तिनापुर, कश्मीर। प्राचीन इमारतें, मूर्तियाँ, मिट्टी के खिलौने और टूटे फूटे बर्तन भी इतिहास जानने का अच्छा साधन है। इससे भारतीय कला के विकास पर भी पर्याप्त प्रकाश पड़ता है। सबसे प्राचीन भग्नावशेष ऐतिहासिक कोई सभ्यता का प्रकाश डालते हैं। मृदभांडों तथा वैज्ञानिक परीक्षण से प्रासंगिक प्रागैतिहासिक, आधि ऐतिहासिक और ऐतिहासिक काल पर प्रकाश पड़ता है। यदि भारत के प्रा प्रावशेषों की खोज का कार्य लगभग सौ वर्ष से भी अधिक हो रहा है, तथापि मृदभांडों का व्यवस्थित व्यवस्थित अध्ययन पिछले दो दशकों में ही हुआ है। प्रत्येक काल में विशेष प्रकार के मृदभांडों का चलन रहता है। परंपरा परंपरानुसार अनुराग के कारण उनके प्रकारों में शीघ्र आमूल परिवर्तन नहीं होता। अतः पुरातत्व के अध्ययन में उनका उपयोग बहुत सहायक हुआ है। पुरातत्ववेत्ताओं ने मृदभांडों का वर्गीकरण पाँच वर्गों में किया है। काले और लाल मृदभांड, ब्लैक एंड रेड वेयर। ये भांड अंदर से और बाहर से ऊप के ऊपरी रंग से काले होते हैं, बाहर का निचला भाग लाल होता है। इस प्रकार के भांड लोथल, रंगपुर, गुजरात और ताम्रपाषाण युग की सभ्यताओं की सतह से पश्चिमी मध्य भारत के अनेक स्थानों जैसे नागदा, महेश्वर।
नवदा टोली बहल से मिले हैं। कार्बन फोर्टीन की वैज्ञानिक परीक्षा में नवदा टोली की उस सतह का समय है जहाँ से ऐसे भांड मिले हैं, लगभग चौदह सौ सत्तावन से लेकर एक सौ सत्ताईस ईस्वी पूर्व माना गया है। ज़िले के में सोनपुर नामक स्थान पर इस प्रकार के भांड बहुत निचली सतह में मिलते हैं और लौह युग की सतह पर मिलते हैं। इस प्रकार पुरातत्ववेत्ता इस निष्कर्ष पर पहुँचे कि इस प्रकार के भांडों का चलन पश्चिमी भारत के मगध तक तथा उसका मुख्य केंद्र मध्य भारत था। यह हड़प्पा के समय में उत्तर क्षेत्रीय काली पॉलिश वाले भांडों के समय तक पाए जाते हैं। विद्वान श्री प्रसाद सिन्हा के अनुसार संभवतः यह वह जाति जो इस प्रकार के भांडों का प्रयोग करती थी, उन आर्यों की ही एक शाखा थी जो ऋग्वैदिक आर्यों से बहुत पहले भारत में आए थे। ये संभवतः यदु और तुर्वसु थे जो समुद्र के द्वारा भारत आए थे। उपयुक्त आधार पर इन भांडों का समय दो हज़ार ईस्वी पूर्व से ईसा के जन्म के समय तक का माना गया है। गेरुए रंग के मृदभांड ऑचरे कलर वेयर। इन भांडों का रंग नारंगी या गहरा लाल होता है। ये बहुत ही जर्जर अवस्था में मिले हैं, यहाँ तक कि हाथ लगाते ही रंग उंगलियों में लग जाता है। ये अधिकतर गंगा की घाटी में मिले हैं। हस्तिनापुर में इन भांडों की ठीकरे चित्रित भूरे रंग के मृदभांडों के निचली सतह में मिले हैं। बिजनौर ज़िले में राजपुर, परसू और बदायूं ज़िले में बिसौली में भी इस प्रकार की भांड मिले हैं। हरिद्वार से आठ मील पश्चिम की ओर बहादराबाद से भी इस प्रकार के ठीकरे मिले हैं। इन भांडों के आकार और बनाने के ढंग के विषय में कुछ भी ज्ञात नहीं है, क्योंकि कहीं भी पूरे भांड नहीं, केवल ठीकरे मिले हैं। इनका समय बारह सौ ईस्वी पूर्व से पूर्व निश्चित किया गया है। चित्रित भूरे रंग के मृदभांड, पेंटेड ग्रे वेयर, यह कांसे के युग का भांड समझा जाता है। ये पतले भांड चाक पर बनाकर आवे में आग में पकाए जाते थे। इनका रंग भूरा या कत्थई होता था। उन पर रेखा या बिंदुओं के वृत्त आदि के नमूने बने होते थे। ये काले रंग की चित्रकारी है। इस प्रकार के बहुत से प्याले व तसरिया पंजाब, उत्तर प्रदेश और उत्तरी राजस्थान में मिले हैं। अच्छा, उत्तर प्रदेश अहिच्छत्र उत्तर प्रदेश में ये भांड काली पॉलिश वाले भांडों के नीचे मिले हैं। कौशाम्बी में भी ऐसा ही है। और उत्तर क्षेत्रीय काली पॉलिश वाले भांडों का उपयोग लोहे का लोहे का प्रयोग करने वाले और चित्रित भूरे रंग के भांड तो तांबा कांसे का प्रयोग करने वाले व्यक्ति करते थे। चित्रित भूरे रंग के भांडों का समय लगभग उन्नीस सौ से छः सौ ईस्वी पूर्व तक माना गया है। इन भांडों को अधिकतर विद्वान उन आर्यों से जोड़ते हैं जो पहले सिंधु घाटी से पीछे रहकर मध्य प्रदेश में जाकर बसे थे।
Proceedings of the Indian history Congress twenty third session Aligarh. B V Lal Indian archaeology and since independence. Wheeler early India and Pakistan. V V Lal ancient India. इस कुछ बुक्स की रीडिंग्स हैं, जैसे ये चैप्टर बना है। उत्तर क्षेत्रीय काली पास वाले मृतभांड ये भांड लोहे के युग से संबंध है। भांडों का रंग चमकदार गहरा काला गहरा काला होता है। आज की कोटि के भांडों पर सुनहरी झलक दिखाई देती है। इन्हें बनाने के लिए अत्यंत महीन मिट्टी काम में लाई जाती है। इस प्रकार के भांड उत्तर में पेशावर के पास चार सध्याय उदयग्राम और तक्षशिला से लेकर दक्षिण में अमरावती तक, पूर्व के बानगढ़, शिशुपालगढ़ से पश्चिम में नामिक तथा अनेक स्थानों से प्राप्त हुए हैं। अधिकतर प्याले या तस्तरियाँ हैं। कहीं कहीं हड्डियाँ भी मिलती हैं, हड़िया भी मिलती है। इनका समय हड़िया जिसमें दूध उबाला जाता है। इनका समय हस्तिनापुर की खुदाई के आधार पर 600 ईस्वी पूर्व से लेकर 200 ईस्वी पूर्व तक समझा जाता है। उज्जैन, नागदा, महेश्वर, त्रिपुरी के उत्खनन से भी इस काल की पुष्टि होती है। ये भांड ये भांड उस ऐतिहासिक काल के समझे जाते हैं जो बुद्ध के जन्म से प्रारंभ होता है। दांतेदार पहिया हैं, पहिए के चित्र भांड, रॉयल्टेड वेयर। इन भांडों पर एक दांतेदार पहियों से एक ही केंद्र वाले अनेक वृत्त बनाए जाते थे। अधिकतर तस्तरियों के किनारे मुड़े हुए मुड़े हुए हैं और उनके बीच में एक केंद्र वाले अनेक वृत्त खुदे हैं। ये भांड भी चाक पर बनाए जाते हैं और आवे में पकाए जाते थे। इनका रंग भूरा या काला होता था। इस प्रकार के भांड अधिकतर दक्षिण भारत में मिले हैं। संभव है कि इस प्रकार के भांड रूम सागरीय प्रदेशों के भांडों को देखकर बनाए गए हों। इस प्रकार के भांड समुद्र के किनारे पश्चिम बंगाल में भी मिले हैं। इनका समय ईसा से के जन्म से दो सौ ईस्वी पूर्व तक निर्धारित किया गया है। मोहनजोदड़ो हड़प्पा की खुदाई से मिली इमारतों, मूर्तियों, खिलौने और मिट्टी के बर्तनों से तत्कालीन सभ्यता का ज्ञान होता है। तक्षशिला और सारनाथ के भग्नावशेष भग्नावशेषों भी उत्तर क्षेत्रीय काली पॉलिश वाले भांडों से मिल, नीचे मिले हैं। कहीं कहीं ये दोनों प्रकार के भांड मिले हुए हैं, परंतु हस्तिनापुर के चित्र भूरे रंग के मृतभांड निश्चय ही उत्तर क्षेत्रीय तत्कालीन सामाजिक व धार्मिक जीवन का चित्र प्रस्तुत करते हैं। हस्तिनापुर अहिच्छत्र कौशाम्बी के खंडहरों से आर्य राजाओं के जीवन का प्रकाश पड़ता है। गुप्त काल के मंदिरों विहारों और चैत्यों के उस समय की वास्तुकला का ही नहीं अपितु मनुष्यों के धार्मिक विश्वासों का भी ज्ञान होता है। इस प्रकार गुप्त काल की हिंदू देवताओं और बौद्ध एवं जैन मूर्तियों से हमें उस काल की मूर्तिकला की उत्कृष्टता के साथ साथ धार्मिक श्रेष्ठता का पता चलता है। और विशेष विदेशों में से जो भग्नावशेष मिलते हैं, उनमें भारत के सांस्कृतिक विस्तार का ज्ञान होता है। जावा, सुमात्रा, बोर्नियो, हिंद चीन, मलाया, ब्रह्मा, मध्य एशिया में मिली इमारतों और मूर्तियों से यह भली प्रकार विदित होता है कि इन प्रदेशों में भारतीय संस्कृति पूर्णतः फैली हुई है। विवरण के Wheeler, early India Pakistan, V Lal के इंडियन आर्कियोलॉजी एंड इंडिपेंडेंस में देख सकते हैं ये सब। निष्कर्ष देखो। उपयुक्त सब साधनों का उपयोग करके विद्वानों ने तीन हज़ार ईस्वी वर्ष पूर्व से भारतीय इतिहास की रूप रूपरेखा प्रस्तुत करने का सबल प्रयास किया है। प्राचीन भारत का इतिहास प्रमुख रूप से राजनीतिक न होकर सांस्कृतिक है। जहाँ तक भारतीय धर्म, चिंतन और संस्कृति की विचारधारा का प्रश्न है, वह सामग्री हमें दूसरे देशों की अपेक्षा कहीं अधिक उपलब्ध है। हाँ, राजनीतिक सामग्री इतनी पूर्ण नहीं है। अभी प्राचीन भारत के राजनीतिक इतिहास में कई चिन्ह चित्र बहुत धुंधले हैं, जैसे कनिष्क की तिथि की विजय में विद्वान एक मत नहीं है। समय की प्रगति के साथ साथ इतिहास लेखक को अपने साधनों को बदलना पड़ता है। आदिमानव की सभ्यता के विकास का अध्ययन करने के लिए हमें उसके रहने के स्थानों, शव गाड़ने के स्थानों और औजारों पर निर्भर रहना पड़ता है। सिंध घाटी की सभ्यता के लिए हमें विशेषकर पुरातत्व संबंधी सामग्री का आश्रय लेना होता है। वैदिक आर्यों के जीवन में हमें बौद्धिक साहित्य का पता मिलता है। बारह सौ ईस्वी पूर्व से लेकर पाँच सौ ईस्वी पूर्व तक के भारत के ऐतिहासिक इतिहास पर भी पुरातत्व संबंधी सामग्री से कुछ प्रकाश पड़ता है। इसके पहले के इतिहास के लिए हमें सिक्कों, अभिलेखों और इमारतों से सहायता मिलती है। वास्तुकला, मूर्तिकला, चित्रकला आदि सभी तत्कालीन समाज का चित्र प्रस्तुत करने में सहायक होते हैं। विदेशियों के वृत्तांत में हमें अनेक भारतवासियों से संबंधित विचारों का पता लगता है। एक कुशल इतिहास लेखक अपनी आलोचनात्मक बुद्धि से इन सभी साधनों का उचित मूल्य मूल्यांकन करके हमारे सामने एक सही चित्र प्रस्तुत करने का प्रयास करेगा। R C Majumdar and A D Pusalkar, history and culture of the Indian people, E J Rapson, the Cambridge history of India. ये हो गया चैप्टर खत्म।